असलाम वालेकुम तो चलिए शुरू करते हैं ये सब फेबल्स अब फेबल्स आर शॉर्ट स्टोरीज दाट है अब अमॉरल और मेसेज फॉर उस फेबल्स क्या होते हैं? फेबल्स जो छोटी-छोटी सी कहानिया होती हैं इसमें हमारे लिए सीखने के लिए कोई एक मैसेज होता है या उसमें हम कुछ सीखते हैं एक सबग मिलता है हमको उन स्टोरीज को पढ़ने के बाद में Something to learn and keep in mind as we grow up ऐसा कुछ जो हम समझ सकें, याद कर सकें, सीख सकें और जो हम अपने जहन में रख सके हैं उस दौरान जब हम ग्रो हो रहे हैं जब हम बड़े हो रहे हैं उस दौरान हम उन सबक को अपने साथ याद कर सके हमारे साथ केरी कर सके हैं Most of the fables have animal characters who think and act just like human beings जाधा तर जो fables होते हैं उसमें animal characters होते हैं जो भी characters होते हैं वो stories के अंदर आप देखेंगे अगर तो उसमें animals ही होते हैं ऐसे act करते हैं उन fables के अंदर जैसे वो खुद human beings हों, okay It is believed that many of the fables were first told by a wise person called Isa ऐसा माना जाता है कि जो जाधा करके जो fables हैं जो short stories है वो पहली बार जो बोली गई थी वो एक बहुत ही intelligent, अकल्मिंद और समझदार शक्स थे जिनका नाम ईसब था उन्होंने उसे narrate किया ईसब lived hundreds of years ago in a country called Greece बहुत सालों पहले एक मुल्क था एक देश था जिसका नाम है Greece वहाँ पर वो रहते थे बहुत साल हो गया hundreds of years ago His stories became so popular that people pass them on from generation to generation उनकी stories इतनी जादा नाम कमाई, इतनी जादा popular होई, इतनी जादा लोग प्रियों हो गई कि लोग अपनी generation से एक पीडी से दूसरी पीडी जैसे डड़ी ने अपने बेटे से कहा, बेटे ने फिर अपने बेटे से कहा इसे कहते generations to generations pass होना Many proverbs and sayings that we use today बहुत सारी कहावते हैं, बहुत सारे proverbs जो हम आज की तारीक में use करते हैं based on these fables यह इन fables पर आधारित होते हैं Here are two well known fables अब आपके साम में दो नए fables बताए जाएंगे जो बहुत जादा popular है The stag at the pool अब stag किसे कहते हैं? जो male deer होता है उसे stag कहते है One day a beautiful stag came to a pool of clear water एक दिन एक बहुत एक खुबसूरत stag जो male deer होता है वो एक्तम साफ पानी के pool के नजदीक आता है As he bent down to drink जैसे ही वो पानी पीने के लिए जुकता है He saw his own reflection in the water उसे अपना खुद का reflection खुद का aks, खुद की परचाई पानी में नज़र आती है He was delighted with what he saw और जो उसने देखा reflection में पूल में जो उसे दिखाई दे रहा था जो आइने के जैसा काम कर रहा था वो उसे देकर बहुत ज़्यादा खुश हो गया Instead of drinking water He kept looking at his own reflection पानी पीने के बजाए वो अपने reflection को ही देखता रह गया इतना अपने आपको पसंद करने लगा वो देखने के बाद How handsome I look, he said to himself अपने आपको वो कहता है कि मैं कितना handsome हूँ कितना खुबसूरत हूँ How beautiful are these curving antlers और कितने खुबसूरत ये curving antlers है antlers का मतलब होता जो उसके सर पर sing है जैसे कि आप picture में देख सकने है कि जो हिरन है उपर जो picture दी ये वो पानी पीने के लिए जब छुपता है तो उसके सर पे जो antlers है उसे sing जो हम कहते है हिंदी में उसे देख कर वो बहुत खुश हो गया How they add to my beauty वो मुझे कितना खुबसूरत बना रहे है Then he moved nearer and saw his legs reflected in the pool फिर वो नजदीक जाता है और पूल के और उसे क्या होता है उसके पेर भी पूल के अंदर नजदर आते हैं He was quite disgusted उन्हें देखने के बाद में वो बहुत मायूस हो गया वो अपने पेरों को देखने के बाद बोलता है ये कितने गंदे हैं All spinely with small feet पतले हैं पतले और लंबे हैं How I wish that nature had given me legs worthy of my stately antlers और फी वो कहता है काश खुदरत ने मुझे उतनी खुबसूरत पेर दिये होते हैं जितने खुबसूरत antlers मुझे दिये हैं As he was brooding in this way the stag heard an arrow going swish across the pool और ऐसे ही वो चल रहा था आई गया के बढ़ आता थोड़ा उदासी में अचानक से उसके पास से एक arrow गया Swish का मतलब होता है कोई भी चीज अपने पास से तेज रफतार से जाती तो कैसी आवाज आती है उसको swish कहने है एक पास से गुजरा और उसे लगा नहीं At the same time he picked up the scent of hunters और उसे hunters की smell भी आ गया नाग बड़ी तेज होती है इनिमल्स की उन्हें पता चल गया उसको उस टैक को कि यहां पर hunters आयों है उसे मारने के लिए With a quick turn, एक्तम जल्दी से वह मुड़ा He bounded away, bounded away का मतलब होता है जोर-जोर से छलांग लगा कर वहां से निकल गया His legs carried him swiftly into the forest उसके जो पैर थे जिने वह बिलकुल पसंद नहीं करता था वही उसकी काम आये और उसे फटा-फट वह forest की तरफ वह चला गया उसके इस्तेमाल करके अपने पैरों का इस्तेमाल करके The hunters were hot on his trail But they were no match for his speed बस पकड़ नहीं वाले थे उसे कहते है hot on his trail Soon the stag left the hunters far behind और क्योंकि उसके पैरों ने उसके बहुत मदद कि और वह इतना तेजी से वहां से निकल गया कि hunters बहुत पीछे रह गया और वह आगे निकल गया Safe and out of hunters reached the stag slow down अब जब उसके ऐसा लगा कि हाँ भई अब hunters बहुत दूर हैं उससे तो वो अपनी speed थोड़ी कम कर दिया Suddenly, अचानक, without realizing it, बीना एहसास हुआ उसको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था क्या हो रहा है तो वो अचानक से वो एक thicket में चला गया He walked into a thicket, thicket क्या होता है, picture में देख सकते है Thicket, okay There were trees with strong branches growing close together वहाँ पर बहुत सारे पेड़ थे, जिनकी बहुत सारी branches थी और वह बहुत जादा strong थे और बहुत नजदीक नजदीक उनकी growth हुई भी थी And alas, of source, the same antlers of which he was so proud got caught into the thick growth उसको बहुत जादा फकर करता था, बहुत जादा proud था antlers उसके उस पेड में, उस thicket में फस गए The stag tried to shake himself free, stag ने बहुत कोशिश किया वह जो male deer था कि अपने आप से भार निकाल सके But the more he struggled, the more entangled his antlers got in the branches और जितना जादा वह कोशिश करता, उतना जादा उसके जो antlers है वह thicket में फस्ते जाते थे Once again the stag could hear the hunters drawing close अब फिर से उसे आवाज आने लगी hunters की के वह और नजदीक आ रहे हैं And grew afraid और वह घबराने लगा At last with great difficulty और आखिर में बहुत मशक्कत मुश्किल के बाद He managed to freeze entlers and bounded away और फिर उसने कोशिश करने के बाद, बहुत ताकत लगाने के बाद मुश्किल के सामना करने के बाद अपने पेरों को इस्तेमाल करने के बाद वो उस entlers को वहां से free कर सका And डॉड गया I realize now that my ugly feet saved my life अब उसको realize हुआ अब उसको एहसास हुआ कि जिन feet को जो मेरे pair हैं जिनको मैं अगली समझता था बदसूरत समझता था बद्दे समझता था वो ही मेरे काम है I was so proud of these handsome antlers और मैं इन antlers के in sink के उपर बहुत जादा नास करता था proud करता था but they would have been the cause of my death लेकिन वो ही मेरे मौत का कारण बन सकते थे very often we dislike the very things that are most useful to us तो हमें क्या सीखने को मिला इस fable से कि बहुत बार हम सोचते हैं कि यह हमारे लिए अच्छा नहीं है लेकिन हकीकत में वो हमारे लिए अच्छा होता है लेकिन प्रिए बढ हमारे लिए